फ्रेंड्स, आज कारोबार का पहला दिन था यानी मंडे, और भयंकर गिरावट हो गई। पहले से ही ऐसे वातावरण बन चुका था, जिस तरह से मामले लगातार कोरोना के बढ़ रहे तो सबको पता था कि आज गिरावट होगी, और बहुत बड़ी गिरावट हुई, क्योंकि अब लोगों को डर लगने लगा है बाजार से और इसी वजह से लगातार गिरावट हो रही है। लेकिन इस गिरावट के पीछे मुख्य वजह क्या है? तो इसके पीछे तीन चार बड़ी वजह है जिस वजह से बाजार में आज भयंकर गिरावट हुई। तो एक एक करके हम उनको डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि और बाजार में कितनी गिरावट की संभावना बची हुई है और कहाँ से हम फ्रेश एंट्री कर सकते हैं बाजार में, बाजार का हमारा एंट्री पॉइंट कौन सा होना चाहिए, और ऐसे समय में जब एक तरफा भयंकर गिरावट का माहौल बना हुआ है तो कौन से ऐसे स्टॉक है जिनमें निवेश करके हम अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो जाने माने रिसर्च एनालिस्टों की राय जानेंगे, जिनके द्वारा सुझाए गए शेयरों को हम अच्छे से रिसर्च करके उनमें निवेश करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं, क्योंकि उनमें काफ़ी संभावनाएं बाकी है। और कौन से ऐसे सेक्टर है जिनमें निवेश करके हम अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं और आगे क्या संभावना है बाजार की, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, कोरोना के नए बढ़ते मामलों ने पूरे बाजार का सेंटीमेंट बिगाड़ दिया है और सोमवार को बाजार में भारी गिरावट रही। सोमवार को sensex में 882 पॉइंट की गिरावट के साथ में 47,949 का स्तर देखने को मिला। इसी तरह nifty में 258 पॉइंट की गिरावट हुई और 14,359 का स्तर हमें देखने को मिला। कारोबार के दौरान sensex दिन के सबसे निचले स्तर पर यानी 47,362 तक के स्तर तक चला गया था नीचे। sensex में शामिल 30 में से 28 शेयरों में लाल निशान के साथ में बंद हुई, यानी गिरावट रही, जिसमें सबसे ज़्यादा गिरावट रही पावर ग्रिड में। शेयर में करीब 4.2% की गिरावट के साथ 201 का स्तर देखने को मिला। इंडसइंड बैंक और ओएनजीसी के शेयर में भी दो चार प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली। वही डॉक्टर रेड्डीज, इन्फोसिस के शेयर में हमें बढ़त देखने को मिली। सुबह sensex करीब 891.22 अंक नीचे ही खुला था, यानी 47,940 के स्तर पर खुला था और nifty 311.25 पॉइंट नीचे यानी 14,306 पर खुला था। फ्रेंड्स, निवेशकों ने जो सबसे ज़्यादा बिकवाली की वो थे बैंकिंग शेयर और ऑटो सेक्टर के शेयर। nifty बैंक इंडेक्स में करीब 2.4% की गिरावट यानी 769 पॉइंट की गिरावट के साथ में 31,208 पर आ गया है। इसी तरह ऑटो इंडेक्स में भी 2.8% की गिरावट हुई। बीएसई पर 3,172 शेयरों में कारोबार हुआ और जिसमें से 2,195 शेयरों में गिरावट रही, वही 774 शेयरों में बढ़त देखने को मिली। भारी गिरावट के चलते एक्सचेंज पर करीब लिस्टेड कंपनियों का कुल मार्केट कैप भी घट गया है और 201.75 लाख करोड़ हो गया है, जो शुक्रवार को 205.23 लाख करोड़ था। शुक्रवार को sensex में 28.35 पॉइंट की तेजी देखने को मिली थी और 48,832 पर स्तर पर क्लोजिंग आई थी और nifty में 36.40 पॉइंट की तेजी थी और 14,617 का स्तर हमें देखने को मिला था।
अगर हम दूसरे एशियाई बाजारों की बात करें तो हांगकांग का हैंगसेंग इंडेक्स 108 पॉइंट ऊपर करीब 29,170 पर क्लोज हुआ है। चीन का शंघाई कंपोजिट इंडेक्स भी 50 अंक की तेजी के साथ में 3477 पर क्लोज हुआ है। कोरिया का कॉस्पी इंडेक्स सपाट यानी 3198 पर क्लोज हुआ है। ऑस्ट्रेलिया का ऑल ऑर्डिनरी इंडेक्स भी 2 पॉइंट ऊपर यानी 7328 पर क्लोज हुआ है। जापान का निक्केई इंडेक्स 12 पॉइंट नीचे यानी 29,671 पर क्लोज हुआ है। तो लगातार कोई बड़ी तेजी देखने को नहीं मिल रही है फ्रेंड एशिया के बाजार में भी। अमेरिकी बाजार की भी हालचाल देख लेते हैं तो फ्राइडे को अमेरिका के बाजार में बढ़त के साथ ही बंद हुए थे। डाउ जोन्स में 0.48 प्रतिशत की तेजी देखने को मिली थी, यानी 164.68 प्रतिशत की तेजी के ऊपर 34,200 का स्तर देखने को मिला था। नैस्डैक में 0.10 प्रतिशत की तेजी थी, यानी 13.58 अंक ऊपर 14,052 का स्तर हमें देखने को मिला था। S M P five hundred index में 15.05 पॉइंट की तेजी थी और 4185 का स्तर देखा था। वैसे ही फ्रांस जर्मनी के बाजार में भी तेजी के साथ ही बंद हुए थे। और अगर एफ I और डी I के डेटा की बात करें तो 16 अप्रैल को एफ I I ने 437.51 करोड़ की खरीदारी की थी और हमारे घरेलू निवेशक जो डी I है उन्होंने 657.55 करोड़ की खरीदारी की थी। तो काफ़ी लिमिटेड खरीदारी उन्होंने उनकी हो रही है, बड़ी खरीदारी नहीं हो पा रही है, क्योंकि अब जो है मामला ऐसा है कि लोगों को डर लगता है बाजार से। और जो बाजार की जो गिरावट हुई उसके पीछे जो मुख्य वजह है, जैसे कि आपको पता है कोरोना की तो वजह है ही, लेकिन उसके बावजूद भी और भी चार वजह है। भारत सहित दुनिया भर में कोरोना वायरस महामारी ने हाहाकार मचाया हुआ है। भारत में तो कोविड के सेकेंड वेव ने पहले वेव से भी ज़्यादा आतंक मचाया है। साथ ही कोविड में रिकवरी रेट भी काफ़ी कम हो गई है। कई राज्यों में लॉकडाउन लगाने पर विचार चल रहा है और का, काफ़ी राज्यों ने लॉकडाउन ऑलरेडी लगा दिया है, तो इसकी वजह से भी ये जो है बाजार में गिरावट हुई है। तो सेकंड जो रीज़न है वो है कंपनियों के नतीजे। मार्केट एक्सपर्ट्स को उम्मीद थी कि क्वार्टर थ्री के तरह ही क्वार्टर फोर में भी कंपनियों की अर्निंग में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होगी, लेकिन अब तक की जिन कंपनियों ने अपने मार्च तिमाही के नतीजे घोषित किए उनकी अर्निंग तो बढ़ी है, लेकिन उम्मीद से काफ़ी कम है। इस वजह से भी शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिली। एक्सपर्ट को उम्मीद थी कि फाइनेंशियल ईयर 21 और 22 में अर्निंग ग्रोथ काफ़ी मजबूत रहेगी और यह 30 परसेंट रह सकता है, और इसी वजह से पिछले कुछ महीनों में मार्केट में बुल पर सवार था, लेकिन कोरोना के नए प्रतिबंधों से डर मार्केट में बैठ गया है और करेक्शन और आ सकता है। एफपीआई का आउटफ्लो भी बढ़ गया है। अप्रैल में फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट का आउटफ्लो सितंबर 2020 के बाद में सबसे अधिक दर्ज किया गया है। इस महीने में एफ ने भारतीय बाजार से करीब 4615 करोड़ रुपए निकाल दिए और इस असर भी बाजार पे पड़ रहा है, यानी काफ़ी एफ अपने पैसे निकाल रहे बाजार से।
और साथ में जीडीपी का डाउनग्रेड आना भी इसका मुख्य वजह बनी है। कोरोना के बढ़ते मामलों के कारण फिर से एक बार जीडीपी ग्रोथ में गिरावट की आशंका बनी है। पहले फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए लगभग सभी रेटिंग एजेंसियों ने भारत की जीडीपी ग्रोथ 11 परसेंट से ऊपर रहने का अनुमान लगाया था, लेकिन अब ब्रोकरेज फर्म ने इसे डाउनग्रेड करके 10 प्रतिशत कर दिया और इसी वजह से बाजार का सेंटीमेंट बिगड़ गया, लोगों को डर लगने लगा है। तो ऐसे समय में ऐसे कौन से स्टॉक है जिनमें निवेश करके कुछ कमाया जा सकता है? ट्रेड बुल्स के सच्चिदानंद ने बाजार पर राय देते हुए कहा है कि निफ्टी bank nifty ओवरऑल एक सपोर्ट के नज़दीक डेटा शेप अप हो रहा है। यहाँ पर मार्केट के लिहाज से खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए। बाजार में बिकवाली की वजह से गिरावट नजर आई है और बाजार में एक बॉटम के नज़दीक है, लिहाजा खरीदारी के अवसर तलाशने चाहिए। एलकेपी सिक्योरिटीज के गौरव बिस्वा की राय है कि यह तीसरा मौका है जब बाजार 14,250 के लेवल पर आया है। इसमें ब्रेकडाउन दिखा है, हालांकि यह बाउंस बैक दिख सकता है। यदि निफ्टी 14,600 का लेवल होल्ड नहीं करता है तो इसमें और गिरावट नज़र आ सकती है। इस गिरावट में खरीदारी पर हमें नज़र रखनी चाहिए। छोटे लेवल पर मुनाफा कमाया जा सकता है, लेकिन आज बिकवाली की सलाह नहीं होगी। angel broking के समित चौहान की तरफ से कहा गया कि सोमवार के बाद बाजार में रिकवरी देखी थी, जिससे ऐसा लगा था कि हायर लेवल पर सेलिंग प्रेशर आएगा। bank nifty में 32,500 का लेवल ब्रेक नहीं होगा तब तक इसमें सेलिंग प्रेशर दिखाई देगा। यहाँ स्टॉक में बिकवाली है। फार्मा और IT sector को छोड़कर बाकी सब स्टॉक में मंदी की सलाह ही होगी। सच्चिदानंद उत्तेकर का कहना है कि आपको इस समय थायरोकेयर शेयर में ध्यान देना चाहिए। सच्चिदानंद ने इस स्टॉक में खरीदारी की सलाह दी है। उनका कहना है कि इसमें आपको 1050 के स्तर पर खरीदारी करनी चाहिए और 1010 का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि एक से दो सप्ताह में आपको 1160 का स्तर देखने को मिल सकता है। सच्चिदानंद ने कहा कि कोरोना के चलते इस स्टॉक में खरीदारी की सलाह है, क्योंकि टेस्टिंग बढ़ने से लेबोरेटरीज के स्टॉक में तेजी आएगी। एलकेपी सिक्योरिटीज के गौरव बिस्वा का बजाज इलेक्ट्रिकल स्टॉक में खरीदारी की सलाह दी। उनका कहना है कि 1040 के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करें, इसमें एक सप्ताह में आपको 1200 का स्तर देखने को मिल सकता है। आगे उन्होंने कहा कि तगड़े ब्रेकआउट्स और ट्रायंगल पैटर्न और रेंज पैटर्न के ब्रेकआउट देखने को मिले। सच्चिदानंद उत्तेकर का कहना है ट्रेड बुल्स के हीरो मोटोकॉर्प में आपको निवेश करना चाहिए। उन्होंने कहा है कि 2780 के स्तर पर खरीदारी करें और 2730 का स्टॉप लॉस लगाए और 102 सप्ताह में आपको 3000 का स्तर देखने को मिल सकता है। और सच्चिदानंद ने कहा है कि कुछ समय के बाद डिक्लाइन आया है, इसलिए इसमें लेवल पर खरीदारी की जा सकती है। एलकेपी सिक्योरिटीज के गौरव बिस्वा का कहना है कि आपको एलटी फूड्स में निवेश करना चाहिए। गौरव ने स्टॉक की खरीदारी की सलाह दी। उन्होंने कहा है कि इसमें 62 के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करें, क्योंकि दो सप्ताह में इसका 80 का स्तर देखने को मिल सकता है। उन्होंने आगे कहा है एक साल के कंसोलिडेशन के बाद अच्छा ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है और इसमें ब्रेकआउट भी दिखाई दिया है और बढ़िया रिटर्न इसमें आ सकता है। तो इस तरह से ये निवेशकों की राय निकल के आ रही है। आप अपने हिसाब से निर्णय लेके उसमें निवेश करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.